मेरे पास कुछ लोगों के मैसेज आए हैं कि सूरज जी अभी तक मैं ओ कनेक्ट मीटिंग को ज्वाइन नहीं कर पाया हूं। जब भी मैं इनवाइट किए गए लिंक पर क्लिक करता हूं, क्लिक करने के बाद अपना email address and password fill करता हूं, फिल करने के बाद जो पेज मेरे सामने ओपन होता है उसके बाद मैं आगे नहीं बढ़ पाता हूं। जैसा कि हम सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि जब भी हम इन्वाइट किए गए लिंक पर क्लिक करते हैं ओ कनेक्ट मीटिंग ज्वाइन करने के लिए, तो क्लिक करने के बाद हमारे पास इकोसिस्टम का लॉगिन पेज ओपन होता है, जहाँ पर हम अपना email address and password fill करके लॉगिन करते हैं सबसे पहले इकोसिस्टम में। एंड जैसे ही मेल आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक पेज ओपन होता है जहां पर लिखा रहता है meeting redirected to another page please check. इसका मतलब ये होता है कि मीटिंग किसी अनदर पेज पर रीडायरेक्ट की गई, कृपया चेक करें। तो ऐसा पेज हमारे सामने ओपन होता है। और अगर आप पहली बार इन्वाइट किए गए लिंक पर क्लिक करते हैं ओ कनेक्ट मीटिंग ज्वाइन करने के लिए, तो वहां पर दो ऑप्शन आपके सामने और आता है। पहला ऑप्शन सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है पॉपअप ब्लॉक्ड एंड उसी के जस्ट बगल में रहता है ऑलवेज शो। तो इस प्रकार का ऑप्शन आपको सबसे ऊपर दिखाई देता है एंड उसी के जस्ट नीचे ज्वाइन मीटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। तो अगर आप ज्वाइन मीटिंग पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही क्या होता है, आप अनदर पेज पर रीडायरेक्ट हो जाते हैं, यानी कि आप मीटिंग रूम में, यानी कि जो आपका वेबिनार पेज होता है जहां पर आपको जाना चाहिए, पहुंचना चाहिए, वहां पर आप तुरंत पहुंच जाते हैं। लेकिन अगर आप किसी और दिन दोबारा आप इनवाइट किए गए लिंक पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद अगेन आप मीटिंग ज्वाइन करना चाहते हैं ओ कनेक्ट की, तो अगेन आपको इसी प्रकार का पेज दिखाई देगा। और अगर आप ये चाहते हैं कि इस प्रकार का पेज दिखाई ना दे, इनवाइट किए गए लिंक पर क्लिक करने के बाद email address and password fill करने के बाद एक सिंगल क्लिक में आप मीटिंग रूम में यानी कि वेबिनार पेज में पहुंच जाएं। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आपको दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। दूसरा ऑप्शन क्या रहता है, सबसे ऊपर क्या रहता है, पॉपअप ब्लॉक्ड, उसके जस्ट बगल में रहता है ऑलवेज शो। अगर आप ऑलवेज शो में क्लिक कर देंगे तो क्या होगा, आप तुरंत अनदर पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। और इसके बाद दोबारा किसी और दिन जब भी आप ओ कनेक्ट मीटिंग पर क्लिक करेंगे, यानी कि मीटिंग ज्वाइन करने के लिए लिंक पर क्लिक करेंगे, उसके बाद अपना email address and password fill करेंगे, फिल करने के बाद एक सिंगल क्लिक में आप वेबिनार पेज में पहुंच जाएंगे। आपके सामने रीडायरेक्ट होने का पेज तो ओपन होगा, लेकिन आपको पर्सनली कुछ नहीं करना होगा। Just email ID password fill करने के बाद आप ऑटोमेटिकली अनदर पेज पर पहुंच जाएंगे, यानी कि वेबिनार पेज में पहुंच जाएंगे। आपको पर्सनली कुछ नहीं करना होगा फ्रेंड्स। तो इस ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसी प्रकार से ये मोबाइल डिवाइस के ज़रिए भी होता है एंड लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के ज़रिए भी होता है। आप किसी भी डिवाइस से आप ओ कनेक्ट मीटिंग को ज्वाइन कर रहे हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा ही आएगा फ्रेंड्स। मैं यहाँ पर ब्राउज़र की बात कर रहा हूँ। अगर आप लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप यूज़ करते हैं और अगर आपने ओ कनेक्ट के डेस्कटॉप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है, अगर आप उसके थ्रू यानी कि डेस्कटॉप एप्लीकेशन के थ्रू ओ मीटिंग को ज्वाइन करते हैं, वेबिनार क्रिएट करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं यहाँ पर ब्राउज़र की बात कर रहा हूँ, चाहे आप मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को यूज कर रहे हो या फिर डेस्कटॉप में क्रोम ब्राउज़र को यूज कर रहे हो, अगर आप क्रोम ब्राउज़र के थ्रू ओ मीटिंग को ज्वाइन करते हैं तो ऐसा पेज आपके सामने आएगा ही आएगा। और ये आपकी चॉइस है फ्रेंड कि आप ये सेटिंग ऑन करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं। अगर आप ये सेटिंग ऑन नहीं करना चाहते हैं तो जब भी आप इन्वाइट किए गए लिंक पर क्लिक करेंगे ओ मीटिंग ज्वाइन करने के लिए, तो आपके सामने लॉगिन पेज ओपन होगा, अपना email address and password fill करेंगे। फिल करने के बाद आपके सामने रीडायरेक्ट का पेज ओपन होगा, वहां पर ज्वाइन मीटिंग का ऑप्शन होगा। सिंपली आप ज्वाइन मीटिंग पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही चाहे आप मोबाइल डिवाइस के थ्रू कर रहे हो या फिर डेस्कटॉप के थ्रू कर रहे हो, आप किसी भी तरीके से कर रहे हो, ज्वाइन मीटिंग पर क्लिक करते ही आप वेबिनार पेज में पहुंच जाएंगे, यानी कि ओ मीटिंग को ज्वाइन कर पाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये सेटिंग आप क्रोम ब्राउजर के थ्रू पहले ही कर सकते हैं। अगर आप ब्राउजर के थ्रू करना चाहते हैं तो सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपके सामने सबसे ऊपर थ्री डॉट दिखाई देगा या फिर एक एरो का निशान होगा। आपको यहाँ पर जो भी दिखाई दे, यहाँ पर मेरा थ्री डॉट दिखाई दे रहा है तो मैं थ्री डॉट पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स पर आपको सिंपली क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद कुछ ऑप्शन आपके सामने और आएंगे, आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद साइट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऑप्शन और आएंगे और यहाँ पे स्क्रॉल कीजिएगा, एक ऑप्शन आपको दिखेगा यहाँ पे पॉपअप्स एंड Redirects, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये पहले से ही ऑफ है, इसको आपको ऑन कर लेना है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद क्या होगा, जब भी आप इनवाइट किए गए लिंक पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अपना email address and password fill करेंगे। फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करते ही क्या होगा, आपके सामने रीडायरेक्ट का पेज तो ओपन होगा, लेकिन आपको पर्सनली कुछ नहीं करना होगा, तो आप ऑटोमेटिकली मीटिंग रूम में पहुंच जाएंगे, यानी कि वेबिनार पेज पर पहुंच जाएंगे जहां आपको पहुंचना चाहिए। तो कुछ इस प्रकार से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप सेटिंग को ऑन नहीं करना चाहते हैं तो मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी चॉइस है। जब भी आपको मीटिंग ज्वाइन करना हो तो सिंपली आपको ज्वाइन मीटिंग पर क्लिक कर देना है। जो रीडायरेक्ट पेज पर आएगा ऑप्शन ज्वाइन मीटिंग पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप ऑटोमेटिकली मीटिंग रूम में पहुंच जाएंगे। फ्रेंड, उम्मीद करता हूं कि इस ऑप्शन को आप लोग काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे एंड जो आपकी चॉइस है उसके अनुसार आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूं कि अब आपको मीटिंग ज्वाइन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।